सब्सक्राइब दोस्तों आप से भी कहीं वीडियो में स्वागत है सब्सक्राइब यहां पर रेड्मी नोट 5 प्रो के लिए यहां पर पिक्सल एक्सपिरियंस बेस्ट अन्रोइट 10 रिलीज हो गया है एंड यह काफी स्मूध और काफी अच्छा है बग फ्री है क्योंकि बहुत कम देखने को मिलते हैं इवन जो हमारे पास रेड्मी नोट 7 में पिक्सल एक्सपिरेंस अगर आपने नहीं देखिए तो उससे भी कम बग इसके अंदर देखने को मिलते हैं जो की काफी एचीब बात है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं यहां पर आपको दिखा देता हूं किस तरीके से यहां पर आपको Android 10 देखने को मिलता है तो उससे पहले यार प्लीज अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया तो मेक शूर आप नीचे रेड वाला बटन दबा दो वीडियो पसंद आए तो प्लीज यार लाइक भी कर देना यहां पर नीचे मिलेगा प्लीज तो यहां पर आपको दिखा दो तो सबसे पहले बल आपको September 5 का देखने को मलता है और यह काफी smooth और bug-free roam यहां पर देखने को मलती है इसके अंदर आपको hot spot का bug नहीं देखने को मलता है मैंने वोल्टी मैं सही बताओं तो अभी test नहीं करिए तो इसलिए मैं वोल्टी का confirm नहीं कर सकता अगर आप मैंसे किसी नियार इसको flash कर लिया है तो आप प्लीज comment करके बता दो कि वोल्टी यहां पर work कर रहा है कि नहीं कर रहा है क्योंकि मैं यहां पर भी sim नहीं लगा पाया मैं पास कोई sim बचा नहीं था यहां चेक करने के लिए और टाइम की कमी थी तो इसलिए यहां पर मैं भी check नहीं कर पाया हूं उस काफी राम से चला सकते हो तो बिना किसी problem कि आपको google camera भी इसके अंदर work हो जाएगा तो आप google की pics भी यहां पर click कर सकते हो without any doubt आपको यहां पर यह चलता हुआ देखने को मलता है अगर हम back जाएं तो आपको यहां पर दिखा दूँ तो काफी fast app नो opening यहां पर होती है messaging आप आपको call drop सब चीज आपको इसके अंदर देखने को मल जाता है phone वाला जो की काफी अचा है उसी के लावब आपको यहां पर दिखा दूँ तो आप इस तरीके से आपको उपर से नीची notification वाला जो है drop down में आपको यहां पर changes देखने को मलते हैं इस तरीके से icon में थोड़ी दूरी आपको देखने को मिलेगी जो की काफी है बैटर है आप इस तरीके से slide कर सकते हो जिसके अंदर आपको dark theme बगेर आपका change करने का option यहीं toggle में देखने को मल जाता है इस तरीके से जैसे हम पुराना edit करते थे आप पूराना edit भी कर सकते हो जो की काफी अच्छा option है यह साथ यह बग फरी है इसमें आपको hot spot भी वर्क कर रहा है जो कि पेचले pixel experience note 7 के लिए उसमें वर्क नहीं करता है तो एक यह काफी अच्छा point है कि आपका hot spot भी working है और Wi-Fi hotspot दोनों एक साथ चल रहा है जो कि और भी काफी अची यहां पर बात यहां पर देखने को मिलती है उसे के लाब बैटरी बैकप का भी फिलहाल मुझे कुछ अंदाजा नहीं है लेकिन I think बैटरी बैकप भी decent enough आपके लिए होने वाला है डिस्प्ले बगएर हमें चलेंगे तो यहां पर adaptive brightness आपकी work करते हुई मिल जाए कि brightness level अगर देखा जाए तो काफी जादा bright है और dim करन तो इसमें देखने को मिल जाएगा यहां पर आपको dark theme का toggle देखने को मिल जाता है जिससे आप easily यहां पर convert कर सकते हो अपने phone को dark mode में और काफी अच्छे से यहां पर यह dark mode work करता हूँ अभी आपको देखने को मिल जाता है क्योंकि यह बहुत जादा smooth लग रहा है मैं यह ब चोड़ी दो तो ज्यादा बैटर रहेगा यहां पर आपको volume वगयरा भी देखने को मिल जाती है phone ringtone काफी सारी देखने को मिल जाएंगी pixel sound वगयरा सब चीज आपको देखने को मिल जाती है उसी के लगवा privacy की बात करें तो यहां पर आपको एक नया option मिल जाता है जो android 10 के अंदर आप privacy यहां पर चेक कर सकते हो उसे के लगवा location वगयरा भी आपको देखने को मिल जाती है accounts and security में आपको यहां पर fingerprint unlock देखने को मिल जाता है जो कि काफी च्छे से work कर रहा है आपको यहां पर screen off है तो भी आप यहां पर इसको enable कर सकते हो जैसे मैंने screen of query मैंने tap कर र जाता है जिसके अंदर आपको color invention वगयरा देखने को मिल जाएगा आप animation को भी remove कर सकते हो audio balance या high contrast अगर आपको चाहिए तो उसको अभी आप यहां पर enable कर सकते हो जो की काफी चीज है नीचे अगर हमाएंगे तो digital well-being आपको यहां पर देखने को मिल जाता है जिसमें काफी सारे function आपको देखने को मिल जाएंगे आपका phone कब on हुआ कब off हुआ यह सब चीज आपको इसके अंदर शोग कर देता है उसी के लावा थोड़ा सा नीचे आपको system में option देखने को मिल जाता है जिसमें आपको gasher option मिल जाएगा जो की काफी awaited feature है हमको यहां पर android 10 के लिए तो यहां पर system gasher's मिल जाएंगे तो आपको तीन तरीके के gasher's का option दिल जाएगा gasher's navigation, two button navigation, three button navigation आपको देखने को मिल जाता है तो यहां पर three button में as usual हम पुराना वाला use कर रेते हैं second button में pixel वाला and gasher में जैसा MIUI या iPhone में आपको आता है उस तरीके से आपको देखने को मिल ज स्लाइट से slide करोगे तो आपका Google Assistant यहां पर enable हो जाता है उपर pause करके रखोगे तो आपको यहां पर recent menu खुल जाएगा back जाना है तो इधर से आप इधर से दोनों तरफ से back भी जा सकते हो तो इसका भी option देखने को मिलता है हाला कि अभी यहां पर switch वाला option नहीं देखने को मि the apps तो यह भी option आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है जो कि काफी अच्छा यहां पर दिया हुआ है उसी के लावा थोड़ा सा हो गया है उत्ते ही function आपको देखने को मिलते हैं तो काफी smooth और काफी अची रोम देखने को मिलती है यहां पर मैंने आपको already बता दिया है कि manual camera यहां पर work करता हूँ आपको देख जाता है यानि camera to API इसके enable अंदर enable है तो google camera आप easily यहां पर चला सकते हो बिना किसी problem के तो यह चीज भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है बागी सारे mode आपको काफी easily access कर पाओगे काफी smoothly चला पाओगे तो उसमें भी आप build में इतने कम bugs हैं तो जो की काफी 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 चीज यहां पर मुझे लगी तो अगर आप दीरे-दीरे आइधिंक बहुत ही अच्छा है आप बिल्ड होने वाला है इसी तरीके से देख सकते हो यहां पर dark mode आप इद्दम simple toggle को tap करके आप उसको switch कर सकते हो gray scale mode को आप यहां पर tap कर सकते हो यह gray पूरा आपको कर देता है gray वाली बाइफ देता है जो कि काफी अच्छा है यहां पर आपको देखने हो मिलता है night light वगेरा आप अक्टिफ कर सकते हो वह भी work कर रहा है तो देखा जाए तो हर चीज आपकी इसके इंदर work करती हुई मिलती है वोल्टी मैं तो इसके लिए simply आपको अपने phone को सबसे पहले तो बूट करना है fastboot mode में आपको phone में कोई भी recovery होनी चाहिए जैसे कि TWRP या orange fox and simply आपको wipe कर देना है सारा data data उसी के लावा उसको जो file है इसका link मैंने description में दे दिया है आपको उसको simply flash कर देना है बहुत जादा easy matter है यहां प आपको shutdown shutdown करना है और फिर volume up button और power button को दोनों को एक साथ प्रेस करना है ताकि आपका phone यहां पे TWRP मोड में चला जाए यहां पर मैंने orange fox recovery use करी है आप चाहो तो कोई भी recovery use कर लेना recovery का यहां पर कोई भी funder नहीं है और note 5 pro वगेरा में तो काफी easily यहां पर work कर जाता है तो brightness बहुत जादा तेज है थोड़ा सा dim करते हैं तो इस तरीके से यहां पर यह open हो जाता है next again हमको simply wipe में जाना है कोई और recovery है तो आपके पास wipe में जाएगा फिर advanced wipe में आप जाएगा सिब चीज आपको select कर लेनी है internal storage मज select करना क्योंकि data file मैंने उसे में डाले हुई है तो मैं select नहीं कर रहा हूं swipe to wipe करना है सब काम हो गया आपका उसके अबाद आपको जाना है files में जहां भी आपने save करके रखी है files तो यहां पे files है यहां पे copy of pixel experience वायराइट तो यह आपको दे दूंगा link अगर आपको इस link से भी problem आती है तो एक और आपको बना दूंगा simply इसको swipe to flash कर दिना है swipe to install करते ही आपके phone में थोड़ा time लगेगा and installation process चालू हो जाएगा simply आप reboot में टैप करेंगे तो reboot system आपको option मिलेगा reboot में करना है me का animation आएगा then again आपको google का animation देखने को मिलेगा और quickly आपका phone चालू हो जाएगा बहुत जादा easy यह बहुत जादा मक्खन process आपको देखने को मलता है Gucci and इहां पर मैं आपको देखा दूझ एक चीज़ आपको lockscreen देखाना भूल गया कि आपको इहां पर lockscreen में भी यहां पर नए तरीके का animation देखने को मिलता है चेज देखने को मिलेगी जिसके नीचे आपको यहां पर देखने को मिल जाता है date वगेरा और कितना temperature है तो यह सब आपको यहां पर show हो जाता है काफी easy है काफी मखन रोम है आप जाके install कर सकते हो use कर सकते है इस डेली driver तो फिलाल के लिए तो इस वीडियो में इतना ही मिलता हूं आपको और भी नई वीडियो में इंट्रेस्टिंग और इसी तरीके सी तब तक लिए टेक क्यार बाइबाइब नेक्स्ट वीडियो